Bihar में इन दिनों लगातार आपराधिक गतिविधियां बढ़ रही है और कल patna में बुद्धा कॉलोनी थाना क्षेत्र स्थित ललिता रिजेंसी के पास बाइक सवार अपराधियों ने सरसों तेल के कारोबारी SushilSinghaulia के भाई नटवर अग्रवाल को सीने और पेट के बीच गोली मार दी। यही नहीं, गोली मारने के बाद उनका बैग भी लेकर अपराधी फरार हो गए। उजले रंग की अपाचे पर सवार तीन अपराधियों ने इस वारदात को अंजाम दिया है। गोली लगने के बाद 55 साल के नटवर को मेदांता अस्पताल ले जाया गया है, जहां उनकी हालत गंभीर बनी हुई है। सिंघौलिया व उनका परिवार ललिता रिजेंसी के फ्लैट नंबर 31 में रहते हैं। उनका एग्जीबिशन रोड में एसके एंटरप्राइजेज नाम से सरसों के तेल का कारोबार है। नटवर अपने भाई का कारोबार देखते हैं। जैसे ही वारदात की सूचना मिली, बुद्धा कॉलोनी थाना प्रभारी निहार भूषण मौके पर पहुंचे और मामले की छानबीन की। वहीं उन्होंने बताया कि बैग में नकद नहीं था, बल्कि लंच बॉक्स और कुछ कागजात थे। वहीं आपको बता दें कि नटवर को अपार्टमेंट में छोड़ने के लिए कार से चालक और उनका patna सिटी में रहने वाला staff Anil Patel exhibition road से रवाना हुए। पटेल स्टेशन के पास उतर गए और चालक नटवर को ललिता रिजेंसी के लिए रवाना हो गया। अपार्टमेंट के पास नटवर उतरे और पैदल जाने लगे। इसी बीच उन्हें गोली मार दी गई और बैग लेकर अपराधी फरार हो गए। उधर पटेल स्टेशन से ऑटो से patna सिटी के लिए रवाना हुए और इसी बीच बहादुर गुमटी के पास अपाचे बाइक से अपराधियों ने हथियार के बल पर उनका बैग लूट लिया। पटेल ने इसकी सूचना मालिक को दी और उसके बाद पुलिस ने पटेल को बुलाया और उससे पूछताछ करने में जुटी। वहीं नटवर को गोली मारकर घायल करने के बाद बैग लूटने और पटेल से हथियार के बल पर बैग लूटने में एक ही गिरोह का हाथ है। दोनों के पास बैग था। सूत्रों के अनुसार एक अपराधी का गिरोह एग्जीबिशन रोड से रवाना हुआ है। तीन अपराधी बुद्धा कॉलोनी आ गए और दो स्टेशन के पास रुक गए और ऑटो का पीछा करने के बाद बहादुर गुमटी के पास से पटेल से बैग लूट लिया है। तो ये बड़ी घटना हुई है। अपराधी ने अपराधियों ने एक बार फिर से एक व्यापारी को निशाना अपना निशाना बनाया है और गोली मारकर उनकी हत्या करने की कोशिश की गई। हालांकि हत्या हुई नहीं और हालत जो व्यापारी हैं उनकी हालत काफ़ी गंभीर है, काफ़ी नाजुक बताई जा रही और लगातार पुलिस इस मामले की जांच कर रही है। लगातार छापेमारियां भी की जा रही है उन अपराधियों को पकड़ने के लिए। आगे क्या कुछ अपडेट्स होंगी वो भी हम आपके साथ जरूर साझा करेंगे। तब तक के लिए बने रहें THE HD NEWS के साथ और देखते रहें the HD news.
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।